अगर सनातन को बचाना है तो फादर और चादर दोनों से दूर रहिए।
भीख मांगता प्राण के akbar हाथ पसार। bajrangdal पर कोई भी राज्य सरकार बैन नहीं लगा सकती है। तुमसे तो ना हो पाएगा लल्ला।
तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे the utsaa show के दूसरे एपिसोड में। सबसे पहले तो हम एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लेंगे।
राधे राधे, जय श्री राम।
जय श्री राम।
सर्वप्रथम आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मूलतः मैं राजस्थान के अजमेर जिले के एक छोटे से गांव ठिकाना कनेखुर्द से बिलोंग करता हूं। पिताजी की जॉब यहां होने से बचपन से when I was only ninth months old Raniwara में हूँ। स्थानीय विद्यालय से शिक्षा प्राप्त किया हूँ। हाल में ग्रेजुएशन चल रहा है।
तो harshvardhan singh ji, आज आपको हमारे शो पे आके कैसा लग रहा है? मतलब अभी तक आपने ऐसा कोई शो वो किया तो नहीं होगा, तो फर्स्ट टाइम ऐसा कैमरा फेस करते हुए कैसा लग रहा है?
जी, लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसे किसी के साथ बैठकर कैमरा फेस कर रहा हूँ। Really great feeling for me. ऐसी कोई शख्सियत है नहीं, पर आपने आमंत्रित किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार।
तो harshvardhan singh ji, जैसे मैं, जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि पिछले कुछ समय से आप instagram पे, फेसबुक पे या फिर व्हाट्सएप पे ही देख लो, आपको बोल सकते हैं आजकल, अ, ऐसा चल रहा है कि थोड़ी बहुत अगर एक भी hindumuslim के बारे में पोस्ट डाल देते हैं तो आपको अपने ही कट्टर हिंदू जैसा कोई शब्द आपके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आप सोशल मीडिया पे सनातन धर्म के बारे में बहुत ज़्यादा जागरूक हैं, hindumuslim के टॉपिक को आगे लाकर पॉलिटिक्स में जाना चाहते हैं?
जी बिल्कुल भी नहीं। मेरा लक्ष्य तय है जो कि शिक्षा के मार्ग में है। पॉलिटिक्स मेरा लक्ष्य कतई भी नहीं है और इस बात में कोई दो राय नहीं है कि I don't like politics, क्योंकि जो चीज़ व्यक्ति को अपने ही समाज, धर्म एवं मानवता के विरुद्ध ले जा खड़ा कर दे, उस पॉलिटिक्स में मैं कोई रुचि नहीं रखता। मेरी रुचि मात्र मेरे सनातन में है और मैं उसी के लिए कार्य कर रहा हूँ।
तो जैसा कि अभी आपने बोला कि, अ, जो राजनीति है वो हमारे धर्म को टारगेट करती है या दो धर्मों को आपस में लड़वाती है, तो अभी जैसे आप hindumuslim टॉपिक पर कर रहे हैं तो ये तो बिना राजनीति किए ही आप दो धर्मों को आपस में लड़वा रहे हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने, बिना राजनीति के भी आज लोग आपस में बटे हुए हैं, जातियों में बटे हुए हैं। परंतु मैं आपको ये भी बता दूं कि हिंदुस्तान में जाति व्यवस्था कभी थी ही नहीं। इनफैक्ट कास्ट वर्ड तक पुर्तगाल की संस्कृति से लिया गया है। एवं साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि श्रीमद् भागवत गीता के पेज नंबर 176 श्लोक नंबर 13 एवं अध्याय नंबर 4 का श्लोक है, उसका अर्थ सीधा-सीधा यह निकलता है कि मनुष्य को जाति के आधार पर न बांटकर कर्मों के आधार पर बांटा जाता है। एवं चैनल के माध्यम से मैं मेरे सभी भाइयों से इन दो लाइनों के माध्यम से एक निवेदन एवं संदेश देना चाहूँगा कि कंधों से ऊंची छाती नहीं होती, धर्म से बड़ी कोई जाति नहीं होती, दीपक ही ना बचा तो बाती का क्या करोगे, और हिंदू धर्म ही ना बचा तो जाति का क्या करोगे।
आखिर क्या वजह है कि आजकल धर्म गुरुओं द्वारा व्यासपीठ से ऐसा बोला जा रहा है कि कट्टर बनो? जैसे bageshwar dham के महंत धीरेन्द्र शास्त्री आजकल कहते हैं कि अगर सनातन को बचाना है तो फादर और चादर दोनों से दूर रहिए।
जी बिल्कुल, आज कट्टर बनने की आवश्यकता है। और कट्टर बनने का अर्थ ये कहीं भी नहीं है कि आप अन्य धर्मों का अपमान कीजिए। और आखिर क्यों है कट्टर बनने की वजह, ये सवाल आप दिल्ली की उस बहन साक्षी से पूछिए जिसका कुछ दिनों पहले एक जिहादी द्वारा चाकुओं से वार करके, पत्थर से वार करके सरेआम हत्या कर दी जाती है। पूछिए उस बहन श्रद्धा के परिवारजनों से जिसके 35 टुकड़े कर शहर के अलग-अलग हिस्सों में फेंक दिए जाते हैं। और गुरु धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का कहना बिल्कुल सही है कि अगर आपको सनातन को बचाना है तो चादर और फादर से दूर रहिए। हिंदू धर्म पर जो निरंतर जो ये वार किए जा रहे हैं, हिंदुओं पर निरंतर जो वार किए जा रहे हैं, उसको देखते हुए कहना बिल्कुल उचित है, सनातन को बचाने के लिए चादर और फादर से दूर रहने की, दूर रहने की आवश्यकता है। और मेरा खुद का धर्म इतना महान है, मेरे खुद के ग्रंथ इतने महान है, तो मुझे कहाँ जरूरत है किसी और के दर पर मत्था टेकने की।
अभी भी जैसे कि bageshwar dham सरकार के हम भी वीडियो वगैरह सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, तो उनका सीधा-सीधा ये कहना है कि हम बहुत जल्द भारत को जो है हिंदू राष्ट्र घोषित करने वाले हैं। तो क्या भारत जैसी सेकुलरिज्म कंट्री में हिंदू राष्ट्र की मांग करना उचित रहेगा?
बिल्कुल उचित है। हिंदुस्तान सदैव से ही हिंदू राष्ट्र है और यह बहुत जल्द घोषित भी होगा। और हिंदू राष्ट्र का अर्थ ये कहीं भी नहीं है कि इसमें अन्य धर्मों के व्यक्तियों के लिए कोई स्थान नहीं है। जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, सभी धर्म व्यक्ति एक साथ रहेंगे। बस सनातन पर जो ये वार किए जा रहे हैं, सनातन पे की, सनातनी की भावनाओं पर जो ये आघात किया जा रहा है, ये ना हो। आज दुनिया में लगभग 60 मुस्लिम देश है, 130 ईसाई कंट्री है, परंतु 100 करोड़ हिंदुओं के लिए आज एक भी हिंदू राष्ट्र नहीं है। आप सेकुलरिज्म कंट्री की बात कर रहे हैं, मैं आपसे पूछना चाहूंगा क्या वाकई में इंडिया एक सेकुलरिज्म कंट्री है?
भारत में सभी धर्मों के लोग लगभग रह रहे हैं और आज भी hindumuslim bhai bhai के नारे भी दिए जाते हैं।
अगर hindumuslim bhai bhai के नारे दिए जा रहे हैं तो ये सर तन से जुदा के नारे कौन दे रहा है? और अगर वाकई में हिंदुस्तान में सभी धर्मों को एक समान दर्जा दिया गया है तो क्यों आखिर प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को कहना पड़ा कि भारत के संसार, संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है? और ये जो सेकुलरिज्म शब्द है साहब, इसे कुछ व्यक्तियों ने मात्र अपनी ढाल बना रखा है। मैं बताता हूं आखिर किस तरह से इंडिया एक सेकुलरिज्म कंट्री है। अस्सी हजार सैनिकों की निगरानी में अमरनाथ यात्रा होती है। कारण, क्योंकि हिंदू और मुसलमान भाई भाई हैं।
ram teri gannga meli movie बन सकती है, परंतु कश्मीर फाइल और the kerala story जैसी मूवी में सच्चाई बताएं तो मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं। केरला में भद्रकाली उत्सव पर प्रशासन द्वारा लगाई गई केसरी रंग की झंडियों को सिर्फ ये कहकर हटा दिया गया कि इससे किसी विशेष समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुंच सकती है, परंतु जब वही विशेष समुदाय हमारे रामनवमी और महाशिवरात्रि पर पत्थरबाजी करे तो देश सेकुलरिज्म बन जाता है। मस्जिद का पैसा मदरसे में जाता है, मंदिर का पैसा गवर्नमेंट यूज करती है, मौलानाओं को सैलरी मिलती है, हिंदू पंडितों की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है, अमरनाथ यात्रा पर टैक्स लगाया जाता है, हज यात्रा पर सब्सिडी दी जाती है, बारह बच्चे वाले सब्सिडी पा रहे हैं, दो बच्चे वाले टैक्स भर रहे हैं। क्या यही है आपका सो कॉल्ड सेकुलरिज्म? और आज कोई भी उठकर हमारे ऊपर सवाल उठा सकता है, हमारे प्रभु श्री राम को काल्पनिक बता सकते हैं, रामचरितमानस को भड़काऊ बता सकते हैं, ये कुछ भी बेतुकी बातें कर सकते हैं। और अगर हम फैक्ट रखें तो हिंदू बन जाता है अपराधी। और अगर हिंदुस्तान सच में सेकुलरिज्म कंट्री है तो आज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या मुझे अधिकार है कि कुरान के पारा दस सूरा नौ आयत पांच पे हिंदुओं के बारे में क्या लिखा है? बिना मुझ पर कोई मुकदमा हुए, बिना मेरा सर तन से जुदा हुआ? जी नहीं, क्योंकि इंडिया एक सेकुलरिज्म कंट्री है जहां हिंदुओं को बोलने का अधिकार नहीं है। मैं आपको एक मामला बताता हूं, यूपी के हाथरस शहर के एक प्रमुख स्कूल बीएलएस इंटरनेशनल स्कूल के, जहां हिंदू छात्र एवं छात्राओं से जबरन नमाज पढ़ाई जाती है। हिंदू छात्रों के हाथों से मौली तोड़कर एवं माथे से तिलक हटा एवं छात्राओं को बुर्का पहनाकर अल्लाहू akbar जैसे नारे एवं बावन मिनट तक कड़ी धूप में फातिहा पढ़ाया जाता है। क्या यह घटना भाईचारे का संदेश देती है? अब शिक्षा के मंदिर विद्यालय में धर्मांतरण होगा, क्या यही एक सेकुलरिज्म देश की पहचान है?
तो आज इस कार्यकाल में सभी का कहना यह है कि सब लोग बस hindumuslim करके अपने आप को ऊंचा बता रहे हैं।
जी बिल्कुल, इस कार्यकाल में hindumuslim किया जा रहा है। मैं आपकी इस बात से बिल्कुल सहमति बनाता हूं कि इस कार्यकाल में hindumuslim किया जा रहा है, क्योंकि इस कार्यकाल से पहले सिर्फ मुस्लिम मुस्लिम था। और अगर आज इस कार्यकाल में hindumuslim करके नफरत फैलाई जा रही है तो क्या ये भारत जोड़ो यात्रा वाले प्यार बांट रहे हैं? और अगर प्यार बांट रहे हैं तो ये अपने साथ कन्हैया लाल जैसे आदमी को लेके घूमते हैं जो कि खुले मंच से कहता है भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अल्लाह इंशा अल्लाह। मनमोहन सिंह जी कश्मीर हिंदू नरसंहार के प्रमुख आतंकवादी यासीन मलिक को अपने दफ्तर में बुलाकर सम्मानित करते हैं, काई का प्यार बांट रहे हैं? और बता दूं कि जब इस देश के प्रधानमंत्री एक महान अर्थशास्त्री थे तब पाकिस्तान कश्मीर मांगता था, और आज जब एक चाय वाला प्रधानमंत्री है तो पाकिस्तान आटे की भीख मांग रहा है।
तो हर्षवर्धन जी, हाल ही में devkinandan thakur ji द्वारा एक मुद्दा उठाया गया है जिसमें ऐसा बता रहे हैं कि jama masjid की सीढ़ियों में भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति है। इस पर क्या, इस पर आपके क्या विचार है या इस पर भी केवल एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है?
आज एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है। हम टारगेट कर रहे हैं डॉक्टर अब्दुल कलाम जी साहब जैसे लोगों को, जिन्होंने भारत के विकास में अपनी एक अहम भूमिका निभाई है। और अगर आज मेरे ठाकुर उस मस्जिद की सीढ़ियों में है तो हम सबका फर्ज बनता है, कर्तव्य बनता है कि हम हमारे ठाकुर को वहां से आजाद कर कर मंदिर में विराजमान करें। और साहब, भाईचारे का संदेश अभी भी दिया था। jama masjid कमेटी को ठाकुर जी द्वारा बड़े ही प्यार से निवेदन किया गया था कि वहां की जांच करा के हमें हमारे ठाकुर जी सौंप दिए जाए। एवं साथ ही साथ यह भी कहा गया था कि मस्जिद की सीढ़ियों का पुनर्निर्माण भी श्री devkinandan thakur ji महाराज द्वारा किया जाएगा।
तो आखिर किस प्रमाण और सबूत के आधार पर इतना बड़ा दावा किया जा रहा है?
बादशाह के साथ ही रहने वाले एक व्यक्ति ने एक किताब लिखी थी, मासिर आलमगिरी। उसमें उन्होंने किताब के पेज नंबर 60 पर लिखा है कि जनवरी 1670 में बादशाह ने आदेश दिए थे कि मथुरा के केशवदेव मंदिर को गिराकर उसमें जितनी भी मूर्तियां हैं जिसमें कीमती हीरे जवाहरात जड़े हो, उन्हें jama masjid की सीढ़ियों में दफन कर दिया जाए।
तो हर्षवर्धन सिंह जी, जैसे कि hindumuslim की बात चल रही है तो हिंदुओं के इतने बड़े संगठन बजरंग दल के बारे में कर्नाटक के चुनाव के दौरान कांग्रेस के कुछ बड़े-बड़े नेताओं ने ऐसा दावा किया है या ऐसा बताया है कि अगर वो चुनाव जीत गए तो उसके बाद में बजरंग दल पे बैन लगा देंगे। तो इस बात को लेकर आप क्या कहेंगे?
वादों का क्या है साहब, वादे तो हर कोई कर देते हैं, महत्व रखता है वादों का पूरा होना। मैं बता दूं कि बजरंग दल पर कोई भी राज्य सरकार बैन नहीं लगा सकती है। और केंद्र में जब इनकी सरकार थी तब यह प्रयास कर मुंह के बल गिर चुके हैं। 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ढांचा गिरने के बाद संघ और बजरंग दल दोनों पर प्रतिबंध लगाने को लेकर केस किया जाता है, जिसमें कोर्ट द्वारा 90 दिन का समय मिलता है एवं इस समय में सरकार कोई भी सबूत पेश नहीं कर पाती है, जिससे यह साबित हो कि यह संगठन किसी भी असामाजिक गतिविधि में सम्मिलित है। एवं 4 जून उन्नीस सौ तिरानवे को केस खारिज कर दिया जाता है और और 4 दिन बाद आई रिपोर्ट 8 जून उन्नीस सौ तिरानवे को रिपोर्ट के पेज नंबर 71 पर स्पष्ट रूप से लिखा है कि सरकार कोई सबूत पेश नहीं कर पाई। तो इनसे तो एक ही चीज कहना चाहूंगा, तुमसे तो ना हो पाएगा लल्ला।
अभी मैं बात करूंगा maharana pratap और akbar के बारे में।
हमारे इतिहास में अक्सर कुछ उल्टा ही बताया जा रहा है, लेकिन अभी जो नया जो इतिहास बनाया जा रहा है या फिर जो सही इतिहास है उसको बताया जा रहा है, जैसे कि maharana pratap अगर महान है तो akbar पर सवाल क्यों? आखिर akbar ने ऐसी क्या हरकतें की थी या फिर क्या ऐसे कारनामे किए थे जिनकी वजह से akbar आज बदनाम हो रहा है और एक विशेष समुदाय वो मानने को तैयार नहीं है, तो इसका क्या कारण है?
इसके पीछे की एक छोटी सी कहानी है जो मैं आपको सुनाना चाहूँगा। akbar दिल्ली में प्रतिवर्ष नवरोज के मेले का आयोजन कराता था। उस मेले में पुरुषों के प्रवेश पर प्रतिबंध था, परंतु आपका महान akbar बुर्का पहनकर मेले में जाता था एवं अपनी पसंद आई महिला का अपहरण कर वर्ष भर उसका शोषण किया जाता था। तभी एक समय किरण बाईसा उस मेले में पहुंचते हैं। akbar की नजर उन पर पड़ती है एवं वह उनके समीप जाने की कोशिश करता है। akbar की नीति को जानकर kiran baisa अपनी कटार निकाल akbar का बुर्का फाड़ उसका असली रूप सबके सामने लाते हैं। इसीलिए आज इतिहास में कहा गया है कि किरण सिंहनी सी चढ़ी उन पर खींच कटार, भीख मांगता प्राण के akbar हाथ पसार। तो अब इस कहानी के बेस पर आप स्वयं ये सोच सकते हैं कि आखिर maharana pratap मान तो akbar पे सवाल क्यों।
क्या इन सब बातों से ये निष्कर्ष निकलता है कि आप एक विशेष समुदाय के विरोधी है या आप hindumuslim के नाम पे नफरत फैला रहे हैं?
ये मैं बता दूं कि मैं किसी भी धर्म का विरोधी नहीं हूं। मैं अन्य धर्म एवं उनके धर्म गुरुओं का उतना ही सम्मान करता हूं जितना कि वे मेरे प्रभु shree ram एवं बालाजी का करते हैं। मेरे मन में किसी भी धर्म को लेकर कोई नफरत नहीं है। इनफैक्ट मैं बता दूं कि आज यहाँ पर भी कहीं मुस्लिम परिवारों के साथ मेरे एक अच्छे संबंध है, अ, कहीं मित्र हैं मेरे जो कि मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो ये कहीं भी नहीं है कि मैं किसी समुदाय का विरोधी हूं। और अगर किसी समुदाय के कुछ व्यक्ति, विशेष व्यक्तियों द्वारा अगर मेरे सनातन पर प्रश्न उठाए जाते हैं, मेरे सनातन को नीचा दिखाया जाता है, तो बिल्कुल मैं उनका विरोधी हूं। और मैं ये कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं रखता कि मैं एक कट्टर हिंदू हूं।
तो चलिए harshvardhan singh ji, आज हम इस शो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और आज के इस शो में हमने बहुत ही hindumuslim के टॉपिक को ज़्यादा ही छेड़ लिया है, शायद थोड़ा कंट्रोवर्शियल भी हो सकता है। देखते रहिएगा, मौज कीजिएगा, मज़े कीजिएगा।
जय श्री राम।
जय श्री राम।